Hello friends, welcome to my YouTube channel और सबको हैप्पी दीपावली। तो फ्रेंड्स, आज यहाँ पे आप देख रहे हो, यहाँ पे इतने सारे दिए मैंने जला रखे हैं। तो ये सारे दिए मैंने खुद घर पे ही बनाए हैं और इनको आप कैसे बना सकते हो वो भी सिर्फ दो चार मोमबत्तियों की मदद से। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने ली है एक कढ़ाई, ये मेरी बहुत पुरानी कढ़ाई है और इसमें मैं डाल दूँगी लगभग एक कटोरी तेल। और उस तेल को बहुत हमको ज़्यादा उबालना नहीं है, सिर्फ हल्का सा गर्म करना है। ये देखिए तेल मेरा हल्का सा गर्म हो गया है और उसके बाद ये दो चार मोमबत्तियाँ थी, इन मोमबत्तियों को मैंने इस तेल में डाल दिया है, जिससे कि ये जो तेल गर्म है इसमें ये मोमबत्तियाँ मेल्ट हो जाएँ। तो यहाँ देखिए जो मैंने मोमबत्तियाँ डाली थी उसमें छोटे-छोटे धागे रह गए थे, तो इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इन धागों को इस तरीके से करके साइड से ऐसे निकाल सकते हो। तो अभी तेल को हम हल्का सा ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे, बहुत ज़्यादा उसको ठंडा नहीं करना है। और तब तक हमने यहाँ पे अपने दिए ले लिए हैं और इन दियों में ये जो बत्ती है, इस बत्ती को इस तरीके से हम खोल के इन दियों के बीच में रख देंगे। आप इस तरह से खोल के अगर रखते हो दियों के बीच में, तो जब आप इसमें तेल डालोगे तो ये बत्ती इधर-उधर गिरेगी नहीं और एकदम बीच में फिक्स हो जाएगी। और जब आप इनको अच्छे से लगा लोगे तो उसके बाद आपको इसी दिए में उस तेल को आपको डाल देना है। अब तेल आप अपनी सुविधा के अनुसार डाल सकते हो, अगर आप चम्मच से कंफर्टेबल हो, हाथ में ऐसे दिए लेके तो भी डाल सकते हो, या आप कटोरी में इस तरीके से रख के भी आप दियों में तेल डाल सकते हो। तो आप जैसे कंफर्टेबल हो वैसे करिए। और इस तरीके से मैंने ये सारे दियों में तेल को डाल लिया है। और यही काम, ये जो मैंने उर्ली बनाई थी, मैं इस उर्ली में भी पहले मैं बत्तियों को इसमें इस तरीके से खोल के डाल दूँगी और उसके बाद जो तेल है उस तेल को मैं इस उर्ली में ऐसे डाल दूँगी और इसको मैं दिवाली के दिन जलाऊँगी। तो ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है और ये जब जम जाएगा तो एकदम इसी में ये बत्तियाँ अच्छे से फिक्स हो जाएंगी और जब आप जलाओगे तो एकदम बीचों बीच जलेंगी आपकी बत्तियाँ। और ये देखिए यहाँ पे ये जो मैंने तेल इसमें डाला था ये ठंडा होने के बाद जम गया है। तो यहाँ मैं आपको एक बत्ती को उठा के ये नज़दीक से दिखाती हूँ। ये देखिए कितने अच्छे से इसमें जम गई है बत्ती और एकदम बीचों बीच। तो चलिए फटाफट से इन बत्तियों को जला के देखते हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से हम सभी बत्तियों को जला देंगे। और यहाँ पे मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहती हूँ कि अगर आपने ये जो मिक्सचर तैयार किया था, ये जो तेल तैयार किया था, अगर ये आपका तेल बच जाता है तो इसमें कोई टेंशन की बात नहीं है। इसको आप एक डिब्बे में भर के रख लीजिए और आप इन्हें सर्दियों में अपने पैरों पे, अगर आपकी एड़ियाँ फटी हैं तो आप उनमें इनको लगा के इसको यूज़ कर सकिए। बहुत ही अच्छी रेमेडी है। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you and bye bye friends.